नमस्ते दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं sabudana ke pakode. ये देखिए, हमने sabudana एक घंटे पहले, एक से डेढ़ घंटे पहले भिगा के रखा था। ये sabudana कितने खिले खिले हुए हैं, आपको देख के पता लग सकता है। ये देखिए, यहाँ पे हमने छोटे और बड़े दोनों sabudana को मिक्स कर लिया था और दोनों थोड़ा सा पानी से में डाल के भिगो दिया था। आप पहले sabudana को अच्छे से वॉश कर लीजिए, फिर उसे थोड़ा सा पानी डाल के भिगा के रख दीजिए तकरीबन डेढ़ घंटे के लिए। यहाँ हमने बॉयल आलू लिए हैं चार से पाँच। आप आलू को उबाल लीजिए, उसके छिलके निकाल के इसे मैश कर लीजिएगा। और भुने हुए मूंगफली के दाने लिए हैं, इसे हमने मिक्सर में थोड़ा सा दरदरा को पीस लिया है। और अदरक और लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट डाला है इसमें। इससे टेस्ट इसका अच्छा आएगा। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे, थोड़ा सा नमक डाल देंगे और हरा धनिया का पत्ता काट के डाल देंगे। इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। अब हम चलेंगे पकौड़े तलने के प्रोसेस में। यह हमने कढ़ाई लिया है, कढ़ाई हमारा गर्म हो चुका है। अब इसमें हम रिफाइन तेल डालेंगे। रिफाइन तेल आप अब बैटर के हिसाब से कम या ज़्यादा ले सकते हैं। इसमें तेल गर्म हो जाएगा, उसके बाद हम इसमें पकौड़े डालेंगे। जैसे आप प्याज के पकौड़े, भजिया वगैरह तलते हैं, वैसे ही हमें डालना है। तो यहाँ हमने थोड़ा सा बैटर डाल के चेक कर लिया है, तेल हमारा गर्म हो चुका है। अब इसमें हम छोटे-छोटे पकौड़े के शेप देते हुए sabudana के बैटर को धीरे-धीरे डालते रहेंगे। फ्लेम को यहाँ पे हाई ही रखना है, बाद में आप मीडियम कर सकते हैं क्योंकि हमें इसके क्रिस्पी पकौड़े बनाना है। तो ये देखिए, थोड़ा जितना तेल में आएगा उतना हमें पकौड़े को डालते जाना है। ये देखिए, बारी-बारी से हमने डाल दिया है पकौड़े को। अब इसे मीडियम हाई फ्लेम पे हम पकाएंगे। ये पकौड़े अंदर से सॉफ्ट, ऊपर से क्रिस्पी लगते हैं। जैसे आप sabudana के पकौड़े बनाते हैं ना, सेम उसी तरह से बनेंगे। बस इसमें हमने अदरक और लहसुन हरी मिर्च का पेस्ट डाला है, उसमें भी डालते हैं। तो यहाँ पे आप sabudana के जो पकौड़े हम बना रहे हैं, इसका ब्रेड रोल के जैसा भी जैसे शेप होता है वैसे भी बना सकते हैं। जैसे sabudana की टिक्की बनाते हैं वैसे भी बना सकते हैं। तो यहाँ हम थोड़ा-थोड़ा उलट पलट के इसे छान लेंगे अच्छे से, जब तक ये क्रिस्पी ना हो जाए। ये देखिए, बारी बारी से इसे हम पलट लेंगे। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है, बहुत ही टेस्टी लगता है। अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं तो आप मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अगर आपको और भी रेसिपी चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं आपके साथ ज़रूर रेसिपी वो शेयर करूँगी। Thank you. यहाँ पे हमने देखिए पकौड़े को छान के निकाल लिया है। हमारे पकौड़े क्रिस्पी हो चुके हैं। अब बारी बारी से हम और भी छान के निकाल लेंगे। ये देखिए हमारे पकौड़े कितने क्रिस्पी लग रहे हैं देखने में, ऊपर से क्रिस्पी अंदर से सॉफ्ट, एकदम टेस्टी लगता है। आप इसे अपने फेवरेट सॉस के साथ खाइए, इंजॉय कीजिए और हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि ये कैसा लगा आपको।